हेलो बच्चों, आपका बहुत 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 स्वागत है हमारे प्यारे से बैच माइंड मैप सीरीज में। हाँ, और आज हम रिवाइज करने वाले हैं सेट थ्योरी। आपको ये फील हो रहा होगा कि सर ये सेट थ्योरी तो बड़ा बोरिंग सा चैप्टर है सर, इसका क्या वेटेज है सर, सर ये क्यों पढ़ा रहे हो सर? तो देखो भाई, इसके पीछे एक रीजन है। ये इसलिए पढ़ाया जा रहा है क्योंकि भाई ये प्रोबेबिलिटी में यूज होता है, ये परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में यूज होता है, रिलेशंस में यूज होता है, फंक्शंस में यूज होता है, और साथ में बच्चों ये सीक्वेंस एंड सीरीज में भी यूज होता है। बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं इन वाले चैप्टर्स के जो आपसे नहीं होते हैं और आपको ऐसा लगता है कि आपको ये चैप्टर्स नहीं आते हैं, जबकि रियलिटी क्या होती है कि आपको भाई साहब सेट थ्योरी नहीं आती है, जो बिल्कुल इसका बेसिक है। इसलिए बच्चों सेट थ्योरी पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो आइए बेटा शुरू करते हैं। तो देखो सेट क्या होता है भाई, ये एक वेल डिफाइंड कलेक्शन होता है डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स का। मतलब सेट के अंदर सारे के सारे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, कोई भी दो ऑब्जेक्ट सेम नहीं हो सकते हैं। उसके बाद भैया ये बोला गया है कि जो सेट है बेटा, सेट को हमेशा कैपिटल लेटर्स में दिखाया जाता है। For example consider a set A, तो देखो सेट ए के अंदर जो एलिमेंट्स हैं जिनको ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं वो हम क्या बोलेंगे भाई उसको, जैसे कि भैया एबीसी हो गया, या फिर भाई साहब एक मैंने सेट बोल दिया यहां पे, वो बोल दिया भैया वन और टू बोल दिया। अब देखो एक भैया सेट सी ऐसा भी हो सकता है जिसके अंदर खुद देखो दो सेट हैं, एक भैया सेट ए है, एक भाई साहब सेट बी है। तो देखो भैया सेट के अंदर भी सेट हो सकता है, ये भी अलाउड होता है। मतलब इसको हम ऐसे लिख रहे हैं भाई साहब, ये जो आपका जो सेट ए है वो हो जाएगा ए बी सी, और ये भाई देखो सेट ए की मैंने वैल्यू पुट कर दी, और भाई सेट बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेट बी की वैल्यू हो जाएगी ये वन कॉमा टू। मतलब सर देखो सेट के अंदर सेट भी हो सकता है। ये कुछ एग्जांपल्स लिखे हुए हैं सेट के। सेट ए के अंदर एलिमेंट्स क्या है सर, इसके अंदर देखिए तीन एलिमेंट्स हैं, पहला है ए, दूसरा है बी, तीसरा है सी। वैसे ही सर जो सेट बी है उसके अंदर सर दो एलिमेंट्स हैं, वन एंड टू, और सर जो सेट सी है उसके अंदर देखिए दो एलिमेंट है ए और बी। यहां पे मैंने बस यह सेट ए की वैल्यू पुट कर दी है, यहां पे सेट बी की मैंने वैल्यू पुट कर दी है। लेकिन अगर कोई पूछता है कि सर इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं, उसको मैं एनसी बोल रहा हूं। एनसी का मतलब क्या होता है बेटा, number of elements in set C. Sir set C में कितने एलिमेंट्स हैं, हम बेटा इसे टू ही बोलेंगे। तो लोग इससे प्रेम करते हैं, इससे करते हैं, परंतु इससे नहीं करते हैं, इससे भी प्रेम करो। इसको फाइव ना बोल देना कि सर इसके अंदर पांच एलिमेंट हैं, ऐसा ना बोल देना। होते सर यस बेटा, और बताएं सर यस। अब देखो भैया कुछ इंपॉर्टेंट साइंस होते हैं, इसका मतलब होता है there exist. ये देखो उल्टा ई बना हुआ है, ये जो भाई जो दो डॉट है इसका मतलब सच डैट होता है। ये जो भैया जो डंडा सा बना हुआ है इसका मतलब भी सच डैट होता है।
कॉमा का मतलब एंड होता है सेट थ्योरी में। ये जो भाई साहब जो उल्टा ए बना है इसका मतलब होता है फॉर एवरी या फिर फॉर ऑल। ये जो ई बना हुआ है एप्सिलॉन इसे बोलते हैं, इसका मतलब होता है बिलोंग्स टू। और ये जो भाई एप्सिलॉन लिख के जो काटा गया इसका मतलब होता है डज नॉट बिलोंग्स टू। होते सर? यस। नेक्स्ट आता है बेटा जो होता है cardinal number. Sir cardinal number का दूसरा नाम होता है भाई ऑर्डर, चाहे बोलो कार्डिनल नंबर चाहे बोलो ऑर्डर। इसका मतलब होता है कि सेट में कितने एलिमेंट्स हैं, सेट में कितने एलिमेंट्स हैं। इसको सर हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ओ ए मतलब ऑर्डर ऑफ ए, हम लोग ऐसे भी इसको पढ़ते हैं order of A. N A मतलब number of elements in A, या फिर बेटा इसको हम लोग मॉड ए से भी पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल भाई एक आपको कोई सेट दिया हुआ है, उस वाले सेट के अंदर सर तीन एलिमेंट्स हैं, वन टू एंड थ्री। अगर कोई पूछ लेता है कि number of elements in A बताओ, तब भी बेटा आप तीन बोलोगे। कोई पूछता है ऑर्डर ऑफ एलिमेंट्स बताओ, ऑर्डर ऑफ सेट ए बताओ, ठीक है, ऑर्डर ऑफ सेट ए बताओ, वो भी थ्री बोलोगे। या फिर मॉड ऑफ सेट ए बताओ, वो भी क्या बोलोगे बेटा, वो भी आप थ्री बोलोगे, क्योंकि टोटल एलिमेंट्स यहां पे तीन हैं। हैं सर? यस। अब देखो भैया टाइप ऑफ सेट होते हैं, जैसे कि पहला आता है जो होता है भाई एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट का बेटा दूसरा नाम होता है वॉइड सेट, या फिर इसको क्या बोलते हैं भाई नल सेट। ऐसे सेट का रिप्रेजेंटेशन भाई ऐसा होता है, मतलब देखो सेट खाली है, ठीक है ना, सेट को हमेशा दो करली ब्रैकेट के बीच में भैया ऐसे लिखा जाता है, तो इसका मतलब होता है कि इसके अंदर एक एलिमेंट नहीं है, मतलब number of elements in the set are zero. और इसका एक रिप्रेजेंट होता है भैया, एक रिप्रेजेंटेशन होता है फाई, ठीक है ना, ऐसे लिख के बेटा काट सकते हो, ठीक है ना, फाई। इसका मतलब यही होता है। ये वाला बेटा साइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है सर? यस बेटा, होते सर? हाँ बेटा, क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है बेटा, बहुत अच्छे सर, बहुत ज्यादा अच्छे बेटा। अब भैया दूसरी चीज आती है जिसको बोलते हैं फाइनाइट सेट। फाइनाइट सेट का मतलब क्या होता है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, काउंटेबल होने चाहिए, मतलब फाइनाइट होने चाहिए। और भाई साहब तीसरा आता है जो होता है इनफाइनाइट सेट। इनफाइनाइट सेट का मतलब क्या होता है कि सर यहां पे नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या है, इनफाइनाइट होने चाहिए। फोर्थ आता है बेटा जिसको हम लोग बोलते हैं सिंगलटन सेट। सिंगलटन सेट का मतलब क्या होता है कि sir number of elements singleton set में कितने होते हैं सर, वन होते हैं। अगर यहां पे कोई एनए पूछेगा तो एनए यहां पे कितना होगा, वन होगा। अगर सर मुझे इनफाइनाइट सेट का कोई एग्जांपल देना है तो मैं बोल सकता हूं सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, क्योंकि नेचुरल नंबर के सेट में कितने एलिमेंट्स होंगे, इनफाइनाइट होंगे। नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होते हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. आप समझ सकते हो सर आप कहां तक जा सकते हो। उसके बाद भाई साहब आता है इक्विवेलेंट सेट। तो भैया दो सेट को हम इक्विवेलेंट तब बोलते हैं जब उनका कार्डिनल नंबर सेम होता है। कार्डिनल नंबर सेम होने का क्या मतलब है सर, जब उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होते हैं, जितने एलिमेंट पहले में है उतने एलिमेंट सर क्या होने चाहिए दूसरे में। फॉर एग्जांपल बेटा अगर मैं आपको कोई सेट ए बोल दूं, सेट ए के अंदर मानो एलिमेंट है ए और बी, और अगर भैया आपको सेट बी बोल दूं, सेट बी के अंदर एलिमेंट है कुछ थीटा और टू, तो भैया अगर कोई पूछेगा क्या ये इक्विवेलेंट है, तो मैं कहूंगा यस, क्योंकि सर ए में कितने एलिमेंट हैं? सर दो हैं, और बी में कितने एलिमेंट हैं? दो हैं। हाँ, दोनों बेटा सेट इक्वल नहीं है, दोनों सेट सेम नहीं है। क्यों सर दोनों सेट सेम क्यों नहीं है? क्योंकि इसके अंदर एलिमेंट है ए और बी और इसके अंदर एलिमेंट है थीटा और टू, दोनों के अंदर डिफरेंट एलिमेंट्स हैं लेकिन उनका नंबर सेम है, पहले में भी दो दूसरे में भी दो, मतलब सर इनका कार्डिनल नंबर सेम है, इसको हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट sets. अगला आता है बेटा जिसको हम बोलते हैं इक्वल सेट। अब भैया इक्वल सेट में क्या होता है कि अब की बार बेटा एलिमेंट भी सेम होने चाहिए, नंबर ऑफ एलिमेंट तो भैया सेम होना चाहिए, साथ में जो एलिमेंट यूज्ड है वो भी सेम होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल बेटा यहां पे मैं पीछे बात करूं, सर ये इक्विवेलेंट sets हैं बट नॉट इक्वल sets. ये सर इक्वल सेट नहीं है क्योंकि सर इसमें सेम एलिमेंट यूज्ड नहीं है। फॉर एग्जाम्पल भाई इसका एग्जाम्पल लेना है, एक मैंने सेट ए ले लिया, उसके अंदर एलिमेंट था बेटा वन और टू, दूसरा भाई साहब मैंने बी ले लिया, उसके अंदर था टू और वन। तो सर ये दोनों अगर देखे जाएं सर क्या इक्वल sets हैं? मैं कहूंगा हां सर ये इक्वल sets हैं। साथ में सर ये देखो इक्विवेलेंट sets भी हैं, है सर? यस, ये सर साथ में इक्विवेलेंट sets भी हैं क्योंकि सर इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम है और जो एलिमेंट बेटा यूज्ड है वो भी सेम है, है सर? यस। जैसे भाई ट्रू और फॉल्स आता है, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, फिर मेरी बारी आ जाएगी। चलो बच्चों वीडियो को तुमने पॉज कर लिया होगा, अब आती है मेरी बारी कि सर जितने भी इक्विवेलेंट sets होते हैं क्या वो इक्वल sets होते हैं? नहीं सर, फॉल्स फॉल्स। जितने भी इक्विवेलेंट sets होते हैं वो इक्वल sets नहीं होते हैं, हो सकते हैं पर हमेशा नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल यहां देख लो भाई, ये इक्वल सेट नहीं है लेकिन इक्विवेलेंट सेट है। बहुत अच्छे। अगला आता है सर जितने भी इक्विवेलेंट, अच्छा और all equal sets are equivalent, yes ये बेटा ट्रू है। जो भी भैया इक्वल सेट होगा, तो देखो इक्वल सेट की डेफिनेशन क्या होती है कि सर एलिमेंट्स भी उसमें सेम होंगे और सर नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम होंगे। तो इक्वल सेट में आपको एक चीज समझ में आ रही है कि उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो सेम होगा ही, और अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स बेटा सेम होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट sets. है सर? हाँ बेटा। नेक्स्ट बताइए सर, सबसेट आता है तो भैया साइन होता है A is a subset of B, A is a subset of B if all the elements of A are also the elements of set B. Simple चीज है भाई, इसमें जो जो एलिमेंट होगा वो भैया बी का भी एलिमेंट होगा। फॉर एग्जाम्पल भाई आपको सबसेट लिखना है, हाँ सर लिख के दिखाओ सर सबसेट। फॉर एग्जाम्पल बेटा आपको कोई सेट दिया हुआ है ए, इसके अंदर एलिमेंट है वन टू थ्री, इसके भाई साहब सबसेट्स लिखने हैं। तो देखो भैया एक इसका सबसेट हो सकता है कि आप सिर्फ वन को यूज करो, एक इसका सबसेट हो जाता है कि भैया सिर्फ टू को यूज करो, एक सबसेट हो जाता है कि भैया सिर्फ आप थ्री को यूज करो, एक बेटा सबसेट होता है आप वन और टू को यूज करो। एक सबसेट होगा बेटा आप टू और थ्री को यूज करो। एक भैया सबसेट होगा कि वन और थ्री को यूज करो, ठीक है भाई। अब देखो भैया दो स्पेशल सबसेट होते हैं कि एक को यूज ना करो, इसको भी भाई सबसेट कहते हैं। तुम्हें कुछ भी फीलिंग इसमें आ रही हो कि भैया इसके अगर आपको सबसेट्स लिखने थे, जैसा आप यहां पे देख रहे हो, आपको ए के सारे के सारे सबसेट्स लिखने थे, तो भैया देखो क्या पता सिर्फ एक यूज किया, क्या पता सिर्फ दो यूज किया, क्या पता सिर्फ तीन यूज किया, दो दो एलिमेंट यूज करें, क्या पता एक को बेटा यूज नहीं किया, ठीक है ना, और क्या पता सारे यूज करे। तो भाई साहब ये जो सेट ए था ये उसके क्या है बेटा, ये उसके सारे के सारे सबसेट्स हैं, ऐसे सबसेट लिखा जाता है। ये भैया दो स्पेशल हैं, इसे बोलते हैं एम्प्टी सेट या वॉइड सेट। और ये भैया देखो कंप्लीट सेट ए के बराबर है, मतलब हाँ ये सर कंप्लीट सेट ए के बराबर है। तो ऊपर जो भी अंग्रेजी में लिखा उसका हिंदी मतलब ये होता है, है सर, यस हाँ। Empty set is also a subset, बहुत अच्छे। Every set itself is also a subset of itself, very good. जैसे भैया यहां पे आपको ये समझ में आया कि सर आपको एक दिया हुआ था सेट वन टू थ्री, तो सर इसका एक देखो पूरा सेट लिख दिया, ये सर सेट ए लिखा है, तो खुद भी खुद का सबसेट होता है, ये होती है परिभाषा। अब भैया कभी कभार पूछ लिया जाता है कि नंबर ऑफ सबसेट बताओ ए के, तो ये होता है देखो टू की पावर एन ए, ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसको आपको याद ही करना है, है सर हाँ। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल जैसे भैया आपको दे दिया जाए कि एक कोई सेट ए है, उसमें एलिमेंट कितने हैं सर, तीन है, तो बताओ नंबर ऑफ सबसेट्स कितने होंगे, एनएसएस लिख रहा हूं, तो सर ये होगा टू की पावर एन ए, मतलब कितने होंगे सर, एट होंगे, है सर हाँ। जैसे यहां पे गिन लो भाई साहब कितने हैं, one two three four five six seven eight, देखो सर इसके एट सबसेट्स हैं, है सर हाँ। अब जैसे सवाल आता है भैया, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो। चलो भाई मेरी बारी आ गई। अगर देखो फर्स्ट सवाल करता है तो इसमें नंबर ऑफ अगर भैया एलिमेंट्स में ए में पूछूं कितने हैं, one two three four five six, six हैं, तो बताओ सर नंबर ऑफ सबसेट्स कितने होंगे, तो सबको पता है सर टू की पावर सिक्स होगा, बहुत इजी है। इसके बाद भैया यहां देखो अगर एन ए बेटा से, से अगर यहां पे सेवन है तो नंबर ऑफ सर सबसेट कितना होगा सर, ये टू की पावर सेवन होगा। एंड सेम वे में मुन्ना अगर यहां पे देखो, यहां पे number of elements in B कितने हैं, पचास हैं, तो सर नंबर ऑफ सबसेट कितना होगा, टू की पावर फिफ्टी है सर। हाँ बेटा होते सर, बहुत बढ़िया बेटा, याद हो गया सर, बिल्कुल बेटा, है सर, यस। अब आता है भैया अगला प्रॉपर सेट क्या होता है, तो देखो प्रॉपर सेट का मतलब होता है all the subsets excluding itself, उसे बोलते हैं प्रॉपर सबसेट। तो देखो number of proper subset of A क्या होता है, बस भैया टू की पावर एन ए में से आपको क्या करना है भाई, पूरे में से आपको बेटा वन को हटा देना है, मतलब वन सब्ट्रैक्ट कर देना है। फॉर एग्जाम्पल भैया इसके आपको प्रॉपर सबसेट्स लिखने थे, वन टू और थ्री आपको दिया हुआ है, इसके बेटा आपको प्रॉपर सबसेट्स लिखने हैं। तो देखो क्या होगा, एक तो भैया फाइव होगा, ठीक है, इसको भैया फाइव भी बोलते हैं। दूसरा क्या होगा सर, दूसरा सिर्फ वन होगा सर, तीसरा सिर्फ टू होगा, फिर क्या होगा सिर्फ थ्री, फिर क्या होगा भाई वन एंड टू, फिर क्या होगा भाई वन एंड थ्री, और फिर क्या होगा भाई टू एंड थ्री है सर। हाँ, वन टू थ्री यहां पे नहीं लेंगे। तो ये सारे बेटा इसके प्रॉपर सबसेट्स लिखे हुए हैं। क्या मेरी बात समझ में आई? मेरे ख्याल से भाई समझ में आ गई होगी, ठीक है भाई। हाँ, अब देखो भैया ट्रू एंड फॉल्स है, सोचो, वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो, फिर मेरे साथ आंसर मैच करो, ठीक है भाई। मेरे ख्याल से भाई सबने ट्राई कर लिया होगा, अब मेरी बारी आ गई। अब देखो भाई, अगर कोई तुमसे पूछता है क्या फाई सबसेट है एवरी सेट का, बिल्कुल सही बात है, yes true. Next, every set is a subset of itself, बिल्कुल सही, ये भी बेटा ट्रू है, है सर। हाँ, if N A equals to alpha, A में एलिमेंट्स अगर बेटा अल्फा है, then number of subsets of A two की पावर अल्फा, ये भी बेटा बिल्कुल ट्रू है, है हाँ। अगर एन ए बेटा अल्फा है, then number of proper subsets, बिल्कुल सही, ये भी सही है भाई, ये बस वन हटा दो टू की पावर अल्फा में से। इसके बाद में क्या आता है भैया, ये भैया नल सेट है, एकदम सही बात है बेटा, ये देखो नल सेट है, एकदम सही चीज है, मतलब फाई इसके बराबर होता है। सर जीरो is नल सेट। अब ये देखो बेटा कॉमन मिस्टेक है, बहुत लोग बेटा इसको बोल देते हैं ट्रू, मुन्ना ये फॉल्स है बेटा, ये फॉल्स है सर, फाई जो है वो नल सेट नहीं है। सर ये क्यों नहीं है? क्योंकि इसके अंदर एलिमेंट जीरो है, ठीक है ना, इसके अंदर एक एलिमेंट है। कोई पूछे इसके अंदर कितने एलिमेंट है, तुम कहोगे सर जीरो है, जीरो एक नंबर है, तो इसलिए नल सेट नहीं है। ये भाई इंपॉर्टेंट होता है, ये चीज जरूर ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, अभी अगर मानो किसी ने पूछ लिया क्या ये नल सेट है, तो ये भी बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नल सेट नहीं होता है। तुमको लग सकता है तुमने मिस्टेक बेटा जरूर करी होगी, ठीक है ना। क्यों भैया नल सेट नहीं? क्योंकि देखो इस फाई के अंदर खुद एक सेट है, और सर इस फाई के अंदर कौन सा सेट है, सॉरी ये आ, इसके अंदर कौन सा सर ये सेट है? मैंने कहा सर इसके अंदर फाई सेट है। इस फाई की देखो भैया ये वैल्यू पुट करी गई है, ठीक है भाई, मतलब सर ये नल सेट नहीं है, ये बेटा नल सेट नहीं है, दिस इज फॉल्स। क्या मेरी बात समझ में आई? ये बेटा फॉल्स है, ये नल सेट नहीं है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं नल सेट, इसको नल सेट बोलते हैं, और इसके अंदर तुम कुछ भी डाल दो तो नल सेट नहीं है। इसके अंदर भैया कौन पड़ा है? फाई पड़ा है। अगर भैया फाई की आपने वैल्यू यहां पे पुट कर दी, फाई की ये वैल्यू होती है, मतलब फाई का ये रिप्रेजेंटेशन होता है, तो ये भी नल सेट नहीं है। ये सर दोनों चीजें सेम होती हैं, है सर। हाँ, इसके बाद भैया आ गया, देखो नेक्स्ट चीज आती है सर, नेक्स्ट चीज क्या आती है? मैंने कहा फाई, बहुत अच्छे, ये जो भैया फाई है, इस वाले फाई को हम लोग कैसे लिख सकते हैं? फाई को भाई ऐसे लिख सकते हैं, इसके अंदर कुछ भी नहीं है, जीरो, बहुत अच्छे, ठीक है ना। और this this are different sets, बिल्कुल सही बात है, ये बेटा डिफरेंट sets होते हैं, यहां भी मिस्टेक होती है, और इस चीज को भाई आपको खून में बसाना है, है सर। हाँ, अगर कोई तुमसे पूछ ले सर नंबर ऑफ सबसेट्स, ऑफ फाई बताने हैं, ठीक है ना, ये ट्रू एंड फॉल्स नहीं, इसको बताना है कितने सबसेट्स होंगे फाई के। तो बताओ यार फाई में कितने एलिमेंट्स होते हैं? सबको पता है सर फाई तो खाली होता है। अगर कोई तुमसे पूछ ले number of elements in phi, तो तुरंत क्या लिखना है, जीरो, क्योंकि इसके अंदर भैया कुछ भी नहीं है। तो सर बताओ कितने इसके सबसेट्स होंगे? सर ये होगा टू की पावर जीरो, जो कि होगा वन। ओनली वन सबसेट होगा जो भाई फाई इटसेल्फ है। इसका सबसेट क्या होगा? फाई का सबसेट बेटा फाई होता है, फाई इटसेल्फ है सर। हाँ बेटा, क्या मेरी बात क्लियर है? मेरे ख्याल से भाई सबको क्लियर है। तो भैया जिसके ये सारे सही हुए थे उन लोगों को कमेंट करना है बाबा दिल दिल। हाँ इसमें से कुछ गलत हो गए लेकिन आप सीख चुके हो, चीजों को खून में बेटा बसा चुके हो, तो आपको कमेंट करना है बाबा के साथ तीन दिल है सर। हाँ बेटा, करियर की कसम है, ओते सर। नेक्स्ट आता है भाई, ये बहुत ओपी सवाल है भैया, ये वाला सवाल बहुत बार पूछा गया है इस टाइप का सवाल। जैसे भैया सेट ए में एम एलिमेंट्स है, सेट बी में एन एलिमेंट्स है। If the total number of subsets of A, ठीक है ना, is 112 more than the subsets of B, मतलब सर ए में जितने भी सबसेट हैं वो सर 112 ज्यादा हैं as compare to subsets of B, है सर। हाँ, मतलब क्या है sir, number of subsets of B, NB का मतलब क्या है, number of subsets of B, NA का मतलब है number of subsets of A. ये, ये इक्वेशन है। बताओ भैया एनए को कैसे लिख सकते हैं सर, टू की पावर एम लिख सकते हैं फॉर्मूले से, इसको लिख सकते हैं बेटा टू की पावर एन, है सर। हाँ, अब बताओ यार टू की पावर एन को मैं इधर ले जाता हूं तो देखो इस टाइप की इक्वेशन आती है और तुम्हें देखो एम और एन की वैल्यू निकालनी है। तो देखो भैया इस टाइप के सवाल हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं सर, कैसे करते हैं, देखो भाई कैसे करते हैं। टू की पावर एन को कॉमन ले लिया तो टू की पावर एन बाहर दिख रहा होगा, अंदर भैया मैथमेटिकल कैलकुलेशन के हिसाब से टू की पावर एम माइनस एन, एन में पूरा सर यहां पे देखो वन सब्ट्रैक्ट हो रहा होगा, है सर। हाँ पूरा सर यहां पे देखो वन सब्ट्रैक्ट हो रहा होगा। टू की पावर कुछ भी कर दो इवन होता है, टू की पावर कुछ भी कर दो इवन होता है, इवन में एक घटा दो ऑड होता है। अब बताओ यार इसका मतलब क्या है? मैंने कहा सर इसका मतलब यह है कि ये वाली चीज इसके बराबर होगी, तो जैसे बेटा इसको आप कंपेयर करोगे तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा फोर, है सर। हाँ, और जैसे भैया इस वाले ब्रैकेट को इसके साथ कंपेयर करोगे तो ये आ जाएगा सर टू की power m minus n minus one equal to seven, one को उधर ले जाओ तो सर टू की power m minus n equal to होता है एट, मतलब सर ये होता है टू का क्यूब, यानी सर जो m माइनस एन है ये कितना हो जाएगा थ्री, है सर। हाँ ये कितना होगा थ्री, यानी सर आप ये समझ गए हो कि n की सर फोर वैल्यू आप यहां पे जैसे पुट करोगे, जैसे भैया पुट करोगे तो m की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवन आ जाएगी, है सर। हाँ अब आपको निकालना क्या है, m into n, what is m into n, multiply करके देखो ये आ जाएगा 28, 4 इंटू 7 कितना होगा 28। तो देखो इस टाइप का सवाल मतलब पूछा गया है, एक दो बार पूछा गया है और ये फेमस सवाल है इसलिए बेटा मैंने करा दिया है। अगर भाई वाला सवाल तुमने खुद से किया था तो आपको कमेंट कर देना है pw 4 दिल। अगर मेरे समझाने के बाद समझ में आया तो pw 4 आग, मैं समझ जाऊंगा कि हाँ आपने कुछ नया सीखा है सर। हाँ होते सर। हाँ अब जैसे भैया ये वाला क्वेश्चन आता है कि भैया देखो एक सेट ए दिया है, इसके अंदर चार एलिमेंट है 1 2 3 4, तो भैया आपको फिल इन द ब्लैंक करना है। वीडियो को पॉज करें, 2 से 3 मिनट ट्राई करें, फिर मेरी बारी आ जाएगी। चलो भाई मेरी बारी आ गई है। अब देखो भैया क्या है, एक सेट ए है तो भैया 2 क्या है उसका एलिमेंट है, तो उसको ऐसे लिखा जाता है 2 बिलोंग्स टू ए। सर ये 2 के देखो ये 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 सर सेट है, ये एक सेट है क्योंकि करली ब्रैकेट के अंदर है। अपनी भैया निगाहें एकदम स्ट्रांग करो। ये क्या लिखा है सर, ये सेट 2 लिखा है, तो सेट 2 क्या है भैया, ये देखो सबसेट ऑफ ए है, बहुत अच्छे। सर ये 5 लिखा है, 5 भी सबसेट है ए का, बहुत अच्छे। 7 is not the element of A, ये भैया एक एलिमेंट नहीं है देखो, और, और ना ही सबसेट है। 5 and 4 is not the subset of A. Sir क्यों? क्योंकि सर देखो इसके पास 5 ही नहीं ना। सबसेट की डेफिनेशन क्या थी कि जो जो एलिमेंट इसके पास है वो सारे इसके पास होने चाहिए, लेकिन इसके पास 5 है, इसके पास 5 नहीं है। तो भाई जितने लोग का सही हुआ था वो लोग कमेंट कर सकते हो अल्फा गुरु दिल दिल, और जिनको समझाने के बाद समझ में आया वो लोग कमेंट करोगे अल्फा गुरु दो आग है सर। हाँ बेटा होते सर, यस। अब भैया देखो यार ये जो सवाल है ये बेटा देखो ट्रू एंड फॉल्स है, होते सर। हाँ दिस इज ट्रू फॉल्स। अब जल्दी से बेटा खुद से सब लोग ट्राई करो, फिर आ जाएगी मेरी बारी है सर। हाँ अब ये इसको बोला गया 5 does not belong to A, मेरे ख्याल से सबको पता है ये फॉल्स है। फाइव, फाइव तो भैया सबसेट होता है, डज नॉट बिलोंग का क्या मतलब होता है? डज नॉट बिलोंग और बिलोंग बेटा एलिमेंट के लिए यूज किया जाता है, ठीक है ना। This is a subset of A, false. ये भैया सबसेट नहीं है ए का, सबको पता है सर ए का सबसेट क्या है, ए का भाई साहब सबसेट फाइव होता है। ए का जो सबसेट है क्या होता है भैया, फाइव होता है, है सर। हाँ इसका सबसेट फाइव होता है। अगला आता है this is a subset of A, no, false false false. ये भी भैया फॉल्स है। कैसे? सबको पता है सर कि ए का अगर कोई सबसेट लिखना चाहोगे तो सर इसका टू सबसेट होता है, टू सर सबसेट होता है। सर ये टू तो एक खुद ही सेट सेट के अंदर है, ये इसका सबसेट नहीं होगा। थ्री बिलोंग्स टू ए, ये तो सर एकदम ट्रू है, पीछे आप देख सकते हो क्योंकि भैया थ्री सबके पास है, इनके पास भी है और साथ में बेटा थ्री इनके पास भी है, मतलब थ्री बिलोंग्स टू ए होते सर। हाँ five is a subset of every set, बिल्कुल सही है भाई, एकदम सही है, ठीक है ना। Five is a subset of itself, बिल्कुल सही है, है सर। हाँ अगर भाई ये आपका सही हुआ है तो खूब सारे दिल बना दो, गलत हुआ है लेकिन अब तुम सीख गए हो तो खूब सारी आग बना दो, है सर। हाँ बेटा होते सर, बिल्कुल सही बेटा।
तो यही भैया देखो ज्ञान दिया हुआ है मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको थोड़ा खून में बसाना कि सर इसको बोलेंगे एक ऐसा सेट है जिसके अंदर एलिमेंट ए है। इसके अंदर अगर कोई बेटा एलिमेंट पूछता है तो मैं भैया इसका एलिमेंट क्या बोलूँगा, एलिमेंट ए है। लेकिन इसके अंदर एलिमेंट भैया देखो सेट ए है, इसका एलिमेंट क्या है बेटा, सेट ए है। जो बिल्कुल बाहर वाले ब्रैकेट्स के अंदर होता है वो भैया एलिमेंट होता है। ये भैया ज्ञान अपने दिमाग में रखना है सर। हाँ बेटा, पावर सेट क्या होता है? तो देखो पावर सेट ऑफ ए को हम लोग पीए बोलते हैं। सर पावर सेट क्या होता है? सर पावर सेट होता है set of all the subsets of set A. Set A के जितने भी सबसेट हैं उनका सेट बनाने को बोलते हैं पावर सेट। फॉर एग्जाम्पल बेटा जैसे देखो आपको भैया एक सेट ए दिया हुआ है, सेट ए दिया है बेटा वन टू थ्री, मैंने कहा सर इसका पीए लिखो, क्या लिखना है सर, पावर सेट लिखना है। तो देखो भैया मेन ब्रैकेट के अंदर पहले आएगा फाइव, बहुत अच्छे, फिर आएगा भैया सेट ए मतलब सेट वन वाला, फिर आ जाएगा टू एलिमेंट वाला, फिर आएगा भाई थ्री एलिमेंट वाला, फिर आएगा भाई वन टू एलिमेंट वाला, फिर क्या आएगा भाई, फिर आएगा वन थ्री एलिमेंट वाला, और फिर क्या आएगा भाई वन टू थ्री एलिमेंट वाला है सर। हाँ तो भैया ये जो सेट आप देख रहे हो इसको बोलते हैं पावर सेट ऑफ ए। तो देखो पावर सेट ऑफ ए में कितने कितने एलिमेंट्स हैं, one two three four five six seven, seven, कुछ मिस कर दिया क्या, सॉरी एक चीज मिस कर दी, क्या सर, सर टू और थ्री भी तो होगा, ठीक है ना, सेवन एंड एट, कितने हैं सर, एट। और सही बात है क्योंकि सर पावर सेट में ए के सारे सबसेट एलिमेंट्स होते हैं, तो सर पावर सेट में कितने एलिमेंट्स होंगे, कोई पूछेगा number of elements in power set of A, तो हम क्या बोलेंगे, this will equal to number of subsets of A है सर। हाँ सर ये number of subsets of A के बराबर होगा, मतलब टू की पावर थ्री एट आना था तो देखो एट ही आया है। इसका एलिमेंट ये ना बोलना इसका एलिमेंट वन है, नहीं, इसका एलिमेंट क्या है, वन टू थ्री है। ये ना बोलना कि पावर सेट ए का एलिमेंट वन है, नहीं, इसका एलिमेंट भैया पूरा का पूरा ये है, है सर? हाँ बेटा होते सर। हाँ तो भैया right power set of A already done, बहुत अच्छे। अब ये देखो नोट देख लो, वही चीज है कि अगर number of elements in A P है तो number of elements in power set of A कितने होंगे, this will equal to number of subsets of A, मतलब टू की पावर पी। ये सारी चीज एक शॉर्ट नोट कॉपी में लिख रहे हो कि नहीं लिख रहे हो, पूरा रिवाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। अब देख लो भाई एक बहुत महत्वपूर्ण ज्ञान आता है पावर का ज्ञान, जिसपे इस बार JEE Main में सवाल आ सकता है, हैं ध्यान से सुनो। अगर कोई तुमसे पूछे number of elements in power set of power set of power set of power set of A, sir कितनी बार सर यहां पे पावर लगाया है, मैंने कहा चलो भैया ये अज्यूम कर लेते हैं कि सर पावर यहां पे मैंने कितनी बार लगाया है, आर टाइम्स लगाया है, ये पी आर बार लिखा है, ठीक है ना। दिस इक्वल्स टू क्या होता है, this equals to ध्यान से सुनिएगा, टू की पावर, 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 टू की पावर और आखिरी में लिखा होगा टू की power number of elements in A. क्या बोल्ड में दिख रहा है? क्या बोल्ड में दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, शायद इस बार ये JEE Main में आ जाए, आ सकता है। और सर बताओ यहाँ पे टू कितनी बार लिखा है? यहाँ पे अगर आप टू गिनोगे तो वो उतनी बार है जितनी बार भैया पावर लिया है। मतलब सर टू कितनी बार लिखा है? टू सर देखो आर टाइम्स लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो देखो इसको हम लोग याद कैसे करते हैं कि जितनी बार पी उतनी बार टुल्ल, ठीक है भाई, कैसे याद रखोगे? जितनी बार पी उतनी बार टुल्ल, तो ये जितने पी लगे होंगे उतना यहाँ पे टुल्ल होगा। फॉर एग्जाम्पल भाई साहब अगर मानो कि ऐसा सवाल आ जाता है, आपसे पूछ लिया जाता है कि number of elements in A आपको दिए होते हैं फाइव, तो आपको बताने हैं नंबर ऑफ एलिमेंट्स बताने हैं in the power set of power set of power set of A, है sir? Yes, in the power set of power set of power set of A. तो, तो पी कितनी बार आया है? तीन बार आया, यानी सर टू कितनी बार आएगा? तीन बार। टू की पावर टू की पावर टू, तीन बार पी, तीन बार टू, और जो लास्ट वाला भाई साहब टू होता है उसकी पावर क्या होता है? एन ए, मतलब five. This will be the answer, है सर? हाँ, तो भैया इसको ऐसे ध्यान रखना कि जितनी बार पी उतनी बार टुल्ल होते सर। हाँ बेटा, अब देखो भाई दो सेट के बीच में क्या क्या ऑपरेशन होते हैं। एक होता है यूनियन, एक होता है इंटरसेक्शन, एक होता है डिफरेंस, एक होता है सिमेट्रिक डिफरेंस, और पांचवा होता है बेटा कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। जैसे भाई साहब आपको बोला जाए कि सर यूनियन लेना है, तो यूनियन को देखो भैया बोला जाता है combined part of the two sets, मतलब दोनों सेट को मिला दो। इसका साइन क्या होता है भाई? A union B, A plus B या फिर ए और बी, ये भैया तीनों इसके नोटेशन होते हैं। फॉर एग्जाम्पल बेटा आपको सेट ए दिया हुआ है कुछ, या आपको दिया है वन टू थ्री फोर, सर कोई आपको देखो सेट बी दिया हुआ है, मानो भाई साहब जो सेट बी दिया है वो दिया है थ्री फाइव और सेवन। अब क्या करना है भाई, आपको निकालना है मानो कि ए यूनियन बी। तो देखो बेटा ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है, दोनों को कंबाइन कर दो। तो कंबाइन करोगे तो भैया पहले में वन टू थ्री फोर है, मतलब दोनों का सारा लिख दो, वन टू थ्री फोर लिख दिया। अब इसका थ्री लिखना था लेकिन थ्री यहां दोबारा नहीं लिखते हैं, ठीक है ना। थ्री आ गया, आ गया। अगला क्या होगा भाई फाइव, फिर क्या होगा बेटा सेवन। अगर भाई साहब आपसे पूछा जाए कि इंटरसेक्शन बताओ, तो इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, common part of the two sets, दोनों में जो भैया कॉमन है। इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ए बी या ए इंटरसेक्शन बी या फिर ए एंड बी। तो यार अगर कोई ऊपर ही पूछ ले कि सर ए एंड बी बताओ, तो इसमें कॉमन क्या है, सर थ्री कॉमन है, है सर? हाँ, तो इसका आंसर आज आ जाएगा थ्री होते सर, यस। अब आता है भाई डिफरेंस ऑफ टू sets. तो देखो भैया ए माइनस बी क्या होता है, ए में से ए और बी का कॉमन हटा दो, बोलना सीखो, ए में से ए और बी का कॉमन हटा दो। सर बी माइनस ए क्या होता है, मैंने कहा यार बी में से ए एंड बी का सर कॉमन हटा दो, बी में से ए एंड बी का कॉमन हटा दो, है सर? हाँ, तो भैया ये वाला फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल पीछे ही अगर भैया मैं ए माइनस बी लिखना चाहूं तो इसका मतलब क्या होगा भैया, ए में से ए और बी का कॉमन हटा दो, तो कॉमन थ्री है, तो ए में से जैसे थ्री को हटाओगे तो बचेगा क्या? वन टू फोर। तो इसका आंसर क्या लिख सकते हो बेटा? वन टू फोर होते सर। हाँ, अगर मैं बात करूं बी माइनस ए, इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है सर बी में से ए और बी का कॉमन हटा दो। अब जल्दी भैया बी में से ए और बी का कॉमन क्या मतलब, देखो थ्री हटा दोगे, थ्री हटाओगे तो बचेगा क्या सर? फाइव और सेवन बचेगा। तो बी में से ए और बी का भाई कॉमन हटा दो, है सर। हाँ, अगला आता भैया जिसका नाम है डिसजॉइंट sets. तो डिसजॉइंट सेट का मतलब क्या होता है कि ए और बी के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, है सर। हाँ, अगला आता है भैया सिमेट्रिक डिफरेंस। तो देखो उसका रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, ए ट्राइंगल बी टाइप का लगा हुआ है। तो देखो ए माइनस बी का यूनियन आप लेते हो बी माइनस ए के साथ, समझे, ये इसका फॉर्मूला होता है जो आपको याद होना चाहिए। जैसे भैया इस वाले सवाल में मैं ए इंटरसेक्शन बी मुन्ना पूछूं तो बताओ ए और बी में कॉमन क्या है, तो साफ दिख रहा है सर यहां पे देखो टू और थ्री कॉमन है। अब अगर मैं तुमसे पूछूं सर ए माइनस बी बताओ, तो यानी ए में से कॉमन पार्ट हटाना है, तो सर टू थ्री हटाओगे तो बचेगा क्या सर? वन और फोर बचेगा। अब ऐसे ही मैं तुमसे पूछूं सर बी माइनस ए बताओ, तो मैंने कहा सर बी माइनस ए क्या होगा, तो मैंने कहा बी में से कॉमन हटा दो, टू थ्री हटा दो, बचेगा सर सेवन और एट। बहुत ज्यादा अच्छे। अब सर बताइए क्या करना है, मैंने कहा सर ए ट्राइंगल बी मतलब सिमेट्रिक डिफरेंस ऑफ ए और बी का मतलब क्या है सर, अब इन दोनों का हमें यूनियन लेना है, तो इन दोनों का यूनियन क्या होगा, वन फोर सेवन एट है सर। हाँ बेटा, तो ये था भैया नेक्स्ट ऑपरेशन। अब आता है भैया नेक्स्ट चीज, अगर ए को ए के साथ मिलाओगे तो ए ही आता है, टू ए मत लिख देना। ए को फाइव के साथ मिलाओ मतलब खाली के साथ मिलाओ तो ए ही आएगा। ए और ए में कॉमन लो तो ए ही आएगा। ए और कुछ नहीं में कॉमन लो, जिसके पास कुछ नहीं तो कॉमन कुछ भी नहीं आएगा। ए यूनियन बी लो, चाहे B union U, B union A लो, दोनों सेम होते हैं। चाहे ए बी में कॉमन लो चाहे बी ए में कॉमन लो, सेम रहता है। ए का जो सिमेट्रिक डिफरेंस बी के साथ है वही भाई साहब ए बी का सिमेट्रिक डिफरेंस ए के साथ है। हाँ, ये भाई साहब लास्ट वाली चीज क्या है कि in general A minus B और बी माइनस ए बराबर नहीं होते हैं, जनरली बेटा ये बराबर नहीं होते हैं, है सर। हाँ, सुपर सेट की बात करते हैं तो भैया अगर कोई तुमसे बोल दे कि भैया A is a subset of B, इसका मतलब क्या है सर, ये जो ए है ये भाई साहब सबसेट होता है, और ये जो भैया बी होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं Munna, we call it super set है सर। यस मुन्ना, इसको हम लोग बोलते हैं सुपर सेट। नेक्स्ट में आते हैं भाई यूनिवर्सल सेट क्या होता है। किसी सवाल में जो सेट दिया है, जितने भी सेट दिए उन सबका जो सुपर सेट होता है उसको बोलते हैं यूनिवर्सल सेट। टेंशन लेने की बात नहीं है, ये भाई हमेशा सवाल में दिया होगा। और सर इसको देखो यू से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, है सर। हाँ, नेक्स्ट आता है भाई कॉम्प्लीमेंट। तो देखो कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, इसको भी ये डिनोट करते हैं ए डैश से, मतलब ए को छोड़ के सब कुछ, यूनिवर्सल सेट में सिर्फ ए को हटा दो। सेम वे भैया इसको हम कैसे डिनोट कर सकते हैं, एसी भी बेटा बोल सकते हैं, ए डैश भी बोल सकते हैं, ए बार भी बोल सकते हैं। सबका मतलब क्या है, यूनिवर्सल सेट में ए को हटा दो, मतलब ए को छोड़ के बेटा सब कुछ है सर। यस, जैसे भाई वाला सवाल आता है, ये आपको यूनिवर्सल सेट सवाल में दिया है बेटा, ये पाई है जो भौकाल रूप से दिख रहा है ना, ये पाई है। अब बोला गया सर इसमें इसमें ए डैश बताओ, तो सर ए सेवन पाई है तो सेवन और भैया पाई को हटा दो, बचा क्या सर टू नाइन, इलेवन और थ्री पॉइंट फोर, और यही क्या है भाई, ए डैश है। ओके सर, हाँ बेटा। अगर नेक्स्ट में आ जाओ भाई, नेक्स्ट क्या है, वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन। ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके फॉर्मूले भाई साहब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वेन डायग्राम से ज्यादा इसके भैया फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, जो मैं आखिरी में कराऊँगा। वेन डायग्राम क्या है बेटा, सेट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ठीक है। Elements are placed inside circles, circle के अंदर हम ये अज्यूम करते हैं कि एलिमेंट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या आता है भाई कि यूनिवर्सल सेट क्या है। मैंने कहा सर यूनिवर्सल सेट को रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करते हैं, और बाकी किसी भी सेट को, ठीक है, बाकी कोई भी सेट इसका सबसेट होगा, हमेशा रेक्टेंगल के अंदर आएगा, उसको सर सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं, है सर। हाँ, जैसे भैया पहला केस लेते हैं जब ए और बी के बीच में, मतलब ए इंटरसेक्शन बी फाई नहीं है, इसका मतलब क्या है, ए और बी के बीच में कुछ ना कुछ कॉमन है। अगर भैया कुछ ना कुछ कॉमन है तो सर तब इसका मतलब क्या होता है कि sir you will get overlapping circles. तब बेटा हमें क्या मिलते हैं, तब सर हमें मिलते हैं ओवरलैपिंग सर्कल्स, एक दूसरे को बेटा ये ओवरलैप करते हैं। For example sir A intersection B बहुत ज्यादा अच्छे, या फिर क्या सर ए बी बहुत अच्छे, या फिर सर ए एंड बी, ये इसका तीनों का मतलब सेम होता है। तो देखो ओवरलैपिंग सर्कल्स होंगे, तो ए और बी का मतलब क्या है, ए बी दोनों लेने हैं, मतलब दोनों का कॉमन पोर्शन ये वाला होता है जो पिंक से शेडेड है। अगर बेटा मैं बात करूँ ओनली ए की, या फिर इसे बोलते हैं एग्जैक्टली ए, या फिर बोलते हैं ए माइनस बी। और सर ए माइनस बी को हम लोग पढ़ते कैसे हैं, ए में से ए बी का कॉमन हटा दो। तो देखो भैया क्या है, हमने क्या करा, ए में से ए बी का कॉमन हटा दिया, तो ये हमने पा लिया। तो सर ये जो ग्रे शेडेड पार्ट है ये है ए माइनस बी, इसको हम एग्जैक्टली ए बी बोलते हैं और ओनली ए बी बोलते हैं। इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत ज्यादा सब पता होना चाहिए। ओनली बी या फिर एग्जैक्टली बी, बहुत अच्छे, या फिर बी में से ए और बी का कॉमन हटा दो। तो सर बी में से, इस बी में से मैंने ए बी का कॉमन हटा दिया, तो देखो ये जो हरा पार्ट दिख रहा है ये है सर बी माइनस ए, होते सर हाँ बेटा। नेक्स्ट आता है भाई, नेक्स्ट क्या आता है, मैंने कहा भैया ए यूनियन बी, इसका मतलब होता है या तो ए या तो B, at least one of A और बी, ए और बी में से कम से कम कोई एक तो आ जाए, दोनों आए तब भी चलेगा। तो देखो ये जो सर व्हाइट पोर्शन है इसमें देखो सर सिर्फ ए आया, इतने में देखो भैया सिर्फ ए आया, ठीक है, इतने में भैया ए और बी दोनों आए, और एटलीस्ट का मतलब होता है कम से कम एक आना चाहिए, मतलब दोनों भी आ सकते हैं। और सर इसका मतलब क्या होता है सर, सिर्फ बी आया, ठीक है। तो सर ये जो ए बी का पूरा ये जो सफेद शेडेड पोर्शन है इसे बोलते हैं ए यूनियन बी। अगला आता है ए बार। तो भैया फिगर पे मत जाना, शब्दों पे जाना। ए बार का मतलब क्या है, ए को छोड़ के सब कुछ। तो देखो भैया ए बीच में था उसको छोड़ दिया है, ठीक है ना, बाकी सब पिंक से शेडेड है, वो भाई साहब है ए बार। इसका मतलब बी को छोड़ के सब कुछ। तो देखो ये जो बी है ना, इतना समझो बी का चक्रा छोड़ दिया है, बी का चक्रा छोड़ के सारा जो लाल से शेडेड है पूरा यहां अंत तक, ये भैया कंप्लीट क्या है, ये कंप्लीट बी बार है। बहुत अच्छे।
ए यूनियन बी का बार रीड कैसे करोगे? ए यूनियन बी को छोड़ के सब, तो ए यूनियन बी देखो ये नॉन शेडेड एरिया था, ए यूनियन बी इसको छोड़ के सब कुछ, मतलब ये पूरा पिंक वाला रीजन। और वाह सर, हाँ बेटा, ओ तो सर बिल्कुल सही है। हाँ अब आता है सर ए बार और बी बार को दोनों का कॉमन एरिया आपको मार्क करना है। कैसे रीड करोगे? ए बार, ए को छोड़ के सब कुछ और बी को छोड़ के सब कुछ, उसको भैया जो कॉमन एरिया है, तो देखो भैया ए को छोड़ के सब कुछ और बी को छोड़ के सब कुछ का कॉमन एरिया ये ग्रे वाला पार्टी तो होगा। ठीक है भाई, रिवाइज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ये ना बोलना हाँ एक और चीज ये मत करना कि तुमने कभी पढ़ा ही नहीं है, पढ़ा होना चाहिए एक बार, समझे। ये माइंड मैप सीरीज उनके लिए है जो एक बार भैया पढ़ चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है भैया ए इंटरसेक्शन बी का बार। और बेटा ये मैं तुम्हें बना के दिखाता हूं कि ए इंटरसेक्शन बी का बार कैसे होगा, मतलब ए इंटरसेक्शन बी को छोड़ के सब कुछ है सर। हाँ मानो ये भैया सेट ए है, ये भैया सेट बी है, तो देखो ये होता है ए इंटरसेक्शन बी, इसको सर छोड़ के सब कुछ को मार्क करना है, है सर। हाँ तो देखिए बेटा इसको हम लोग देखिए कैसे मार्क करेंगे, कैसे करेंगे सर, ये देखो बहुत अच्छे, ए इंटरसेक्शन बी को छोड़ के सब कुछ होते सर। हाँ ए इंटरसेक्शन बी को छोड़ के सब कुछ, बस यह ए इंटरसेक्शन बी को मैंने छोड़ दिया है, बाकी सर सब कुछ को मैंने यहां पे ले लिया है, है सर। हाँ ए इंटरसेक्शन बी को छोड़ दिया है, बाकी सबको ले लिया है, सही बात है। बस देखो भैया इस बीच वाले को छोड़ना है, बाकी सबको ले लेना है। ये होता है ए इंटरसेक्शन बी का बार, मतलब ए इंटरसेक्शन बी को छोड़ के सब कुछ। अरे वाह सर, है सर। हाँ बेटा अब देख लो भैया एक चीज तुम्हें इंपॉर्टेंट दिखाना चाहूंगा, ये ग्राफ था ए यूनियन बी बार का, ए यूनियन बी का होल बार, ये था A bar intersection B bar. देखो भैया दोनों देखो सेम शेडेड एरिया आया है, ठीक है ना यार, चाहे इस वाले पेज में देखो चाहे इस वाले पेज में देखो। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब यह है कि सर ये जो ए यूनियन बी का जो सर बार होता है ये किसके बराबर होता है? A bar intersection B bar. इसको भाई डी मॉर्गन लॉ भी कहा जाता है, आगे लिखा हुआ है इसलिए बड़बड़ी मत करना, आगे लिखा हुआ है टेंशन मत लेना। तो देख लो भैया इसको याद कैसे रखोगे, ए यूनियन बी के पास बार आया, बार आया तो भैया पहले क्या हुआ, ए को चढ़ी, बहुत अच्छे, फिर देखो भैया बी को चढ़ी, बहुत अच्छे, यूनियन भैया उल्टा गिर पड़ा, अरे वाह क्या हो गया इंटरसेक्शन। तो देखो भैया तीनों को चढ़ी, ऐसा हो गया, ठीक है, इसको भैया ऐसे याद रखना है, है सर। हाँ सिमिलर वे में देखो भैया एक और फॉर्मूला आता है जो भी आगे मैं बताने वाला हूं सर, ए इंटरसेक्शन बी का बार, तो इसका मतलब क्या है, पहले सर ए को चढ़ेगी ए बार, इसको चढ़ी तो उल्टा गिर पड़ेगा, बहुत अच्छे, बी को चढ़ी बी बार, और दादा रे हाँ, तो ए इंटरसेक्शन जो बी बार है वो होता है A bar union B bar, है सर, हाँ बेटा होते सर बिल्कुल। अब भैया देख लो ये था ए इंटरसेक्शन बी का बार। अब भाई साहब बना के दिखाते हैं, ए बार को और बी बार का भैया कंबाइंड रिप्रेजेंटेशन देना है, ए बार और बी बार का सर कंबाइंड रिप्रेजेंटेशन देना है। सर ये जैसे कि ए है, ये जैसे कि बी है, ठीक है ना, तो सर ए बार का यूनियन लेना है बी बार के साथ। तो देखो भैया ए बार कितना होगा, ध्यान से देखिए भैया, ये पूरा क्या होगा सर, ये पूरा होगा ए बार, बहुत अच्छे, बहुत ज्यादा अच्छे, ठीक है ना, ए को छोड़ के सब कुछ।
अब सर क्या लेना है सर? बी बार भी लेना है, मतलब सर बी को छोड़ के सब कुछ। ये देखो हरा वाला रीजन, बहुत अच्छे, बी को छोड़ के सब कुछ। अब सर देखो यूनियन लेना है ए बार और सर बी बार का हमको क्या लेना है सर? हमें इसका देखो यूनियन लेना है। तो सर यूनियन का मतलब क्या होता है? यूनियन का मतलब होता है जहां पे, हाँ ये कौन सा कलर है, कौन सा कलर है, येलो है वो भी, हरा है वो भी, दोनों है वो भी। क्योंकि यूनियन का मतलब होता है एटलीस्ट वन आना चाहिए, या तो ए बार सिर्फ आ जाए, या तो सिर्फ बी बार आ जाए, या फिर दोनों आ जाए। मतलब या तो सिर्फ भैया पीला रंग आ जाए, पीला रंग ए बार है, या तो सिर्फ हरा रंग आ जाए, हरा रंग क्या है, बी बार है, या फिर दोनों आ जाए। तो सर यहां पे जितना कंप्लीट शेडेड एरिया है उसको हम लोग क्या बोलते हैं सर, दिस। और हाँ ये देखो बीच का पोर्शन नहीं लिया गया है, बस ये खाली है। आप देखो इसका जो भैया वेन डायग्राम है, इसका वेन डायग्राम देखो सेम है, इसमें शेडेड रीजन ये पूरा ऑरेंज पार्ट है, इसमें शेडेड रीजन पीला और हरा पार्ट है, है सर? हाँ, और आपको देखो ये मैंने याद भी करा दिया है कि इसको कैसे याद रखोगे, ये भैया सिर्फ याद होना चाहिए, है। हाँ, केस टू आता है भैया जिस टाइम आपके पास देखो डिसजॉइंट sets होते हैं। तो देखो भाई जैसे आपके पास अगर कोई डिसजॉइंट सेट होता है तो मतलब कुछ भी कॉमन नहीं, मतलब नो ओवरलैपिंग। ये है भैया डिसजॉइंट सेट, ये ए है बी है, क्योंकि सर डिसजॉइंट है कुछ भी कॉमन नहीं है, तो देखो ओवरलैपिंग नहीं होगी, नो ओवरलैपिंग है सर। हाँ बेटा। नेक्स्ट आता है भैया केस ऑफ सबसेट। सबसेट का मतलब देखो क्या होता है, जैसे भैया यहां पे सुपर सेट मैं ले लेता हूं किसको, ए को, बहुत बढ़िया, सुपर सेट भैया ले लिया है हमने ए को, बहुत अच्छे। और सर ऐसा करते हैं बी अगर सबसेट है तो देखो ये इसके अंदर होगा, ठीक है ना, पूरा का पूरा अंदर होगा। तो ये बाहर वाला ए लेते हैं, ये बी लेते हैं, तो देखो बी क्या है भैया, B is a subset of A है सर। हाँ, बी जो है अंदर वाला है, ठीक है ना। मतलब इसकी डेफिनेशन क्या होती है कि every element of set B will be the element of set A. तो भैया सेट ए के पूरे अंदर होता है। बहुत अच्छे। De Morgan law already done, कैसे याद करना है मैंने बता दिया है। ए को चढ़ी, बी को चढ़ी, ये उल्टा गिर के ऐसा हो गया, ए को चढ़ी, बी को चढ़ी, ये उल्टा गिर के ऐसा हो गया। बहुत अच्छे। अब आते हैं भैया जरूरी फॉर्मूले कहां यूज होंगे भैया, these are very very useful in probability, जो क्लास ट्वेल्थ में भाई पढ़ाई जाती है। ये यही फॉर्मूले बेटा बार बार यूज होते हैं इसके भौकाली सवाल में। पता है आप सब भ्रम में रहते हो कि आपको प्रोबेबिलिटी नहीं आती, पर रियलिटी क्या होती है कि आपको ये फॉर्मूले नहीं आते। तो ये फॉर्मूले बेटा फ्लैश पैड में लिखो और इनको याद करो, ठीक है। हाँ, जैसे भैया बोला मैंने n of A union B, इसका मतलब होता है N A N B minus N A intersection B. अगर मैं बोलूं एन ऑफ ए का बार इंटरसेक्शन बी का बार, मतलब ना ही ए ना ही बी, तो इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है यूनिवर्सल सेट में से ए यूनियन बी को हटा दो।
सेम है भैया, अगर ए इंटरसेक्शन बी बार है तो इसका मतलब है ए में से कॉमन पार्ट को हटा दो। ये सर एक तरह से है क्या, ये n of A minus B लिखा है, n of A minus B. क्या मेरी बात क्लियर है? इसका मतलब है एन में से कॉमन पार्ट को हटा दो, ठीक है ना, ए में से, एन में से नहीं, ए में से कॉमन पार्ट को हटा दो। अगर भैया फ्लैश पैड में लिख लिया है जल्दी से खूब सारे बेटा थम्स अप दिखा दो, ठीक है। नेक्स्ट आता है मुन्ना, नेक्स्ट आता है भैया, अगर आपको तीन सेट दिए हैं एबीसी, तो एटलीस्ट वन ऑफ ए और बी और सी है सर, हाँ, n of A union B union C, ये सर किसके बराबर होता है, N A plus N B plus N C, ठीक है, तीनों को ऐड करो। फिर सर देखो दो दो वाले को सब्ट्रैक्ट करो, तीन वाले को ऐड करो। देखो इसको मैंने याद कैसे कराता हूं, मैं इसको ऐसे याद कराता हूं, S one minus S two plus S three. S one क्या है, एक एक का सम, माइनस एस टू मतलब दो दो के सम का माइनस टाइम्स, सही बात है ना, माइनस टाइम्स से दो दो के सम का, ठीक है भैया, दो दो का, और साथ में एस थ्री क्या है भैया, तीनों का ऐड हो गया, S one minus S two plus S three. अब ये याले जो फॉर्मूले इतने फेमस नहीं है, पर <laughs> JEE Advanced इनका यूज कर सकता है, ध्यान से सुन लो, JEE Advanced इनका यूज कर सकता है। तीन अगर भैया सेट दिए हैं, सिर्फ अगर ए बताना है कितने एलिमेंट होंगे, तो इसका मतलब क्या है, ए चाहिए, बी और सी नहीं चाहिए, यही इसका मतलब होता है। तो इसका फॉर्मूला क्या है, ए में से A intersection B, A intersection C हटा दो और तीनों वाला ऐड कर दो। देखो भैया याद करने का तरीका क्या है, अब समझो भैया याद करने का तरीका। अगर भैया ओनली ए चाहिए तो ए में से जो ए का, देखो दोनों में ए का इंटरसेक्शन आया है, जो बचे हुए हैं उनके साथ, और तीनों का एडिशन आया है, ठीक है भाई। यानी सर जब आपको चाहिए होगा ओनली बी, तो ओनली बी का मतलब क्या, ए नहीं चाहिए, बी नहीं चाहिए, सिर्फ सॉरी ए नहीं चाहिए, सी नहीं चाहिए, सिर्फ बी चाहिए। मतलब सर बी में से बी का इंटरसेक्शन ए के साथ, बी का इंटरसेक्शन सी के साथ, देख रहे हो भैया, उसको हटा दो और तीनों वाला ऐड कर दो। पैटर्न समझे, समझे, अगर पैटर्न समझे जल्दी कमेंट कर दो। पैटर्न है दिलाक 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 दिलाक, करियर की कसम है। अब आता है भैया number of elements in C, sir A नहीं चाहिए, बी नहीं चाहिए, सी चाहिए, सही बात है। तो सर ये हो जाएगा एनसी में से देखो सी का इंटरसेक्शन बी के साथ, फिर ए के साथ और तीनों वाला ऐड। बहुत इंपॉर्टेंट भैया फॉर्मूले हैं, इस पे डायरेक्ट सवाल आ जाते हैं। जिसको ये फॉर्मूला याद नहीं होता वो सवाल नहीं कर पाता है, जिसको भैया याद होता है वो कर लेता है। है सर? हाँ बेटा, होते सर बिल्कुल। अभी अगर exactly one of these sets चाहिए, मतलब exactly one of these set का मतलब क्या, या तो सिर्फ ए, या तो सिर्फ बी, या तो सिर्फ सी, ठीक है ना। तो देखो आप क्या करोगे, ये जो पीछे जो तीन फॉर्मूले आपने याद करें इन तीनों को ऐड कर दो। जैसे भैया तीनों को ऐड करोगे ये आ जाएगा देखो N A N B N C minus two times दो दो वाला, ठीक है भैया, माइनस टू टाइम्स देखो दो दो का सम प्लस थ्री टाइम्स तीनों, बहुत अच्छे। तो देखो इसको मैं ऐसे याद कराता हूं, जो एक एक आया है एस वन, जो दो दो आए हैं वो है माइनस टू एस टू, और जो तीन आया है वो है थ्री एस थ्री। है सर? हाँ, this is very important formula बेटा, इस पे सवाल एडवांस में आ सकता है और मेंस के चांसेस कम है पर एडवांस में आ सकता है। क्या मेरी बात क्लियर है? ठीक है, तो भाई देखो रिवीजन हो गया है, thank you so much. These are the important फॉर्मूले जो आपको याद करने हैं। ठीक है, मैंने कोशिश करी थी कि 25 मिनट में रिवीजन हो जाए, पर आई एम सॉरी 40 मिनट लग गया। ठीक है, तो बा-, बाकी बच्चों I love you all. I hope कि सेट थ्योरी आपने पढ़ लिया था तभी आप इस लेक्चर में आए हो। ठीक है ना, प्लीज फ्लैश पैड में सारी चीजें लिख लेना, खून में बसा लेना। जैसे बेटा ये सारी चीजें आप खून में बसा लो, कमेंट कर देना कि सर खून में बसा लिया, एक एक फॉर्मूला पूरा दिमाग में सेट कर लिया, एक एक फॉर्मूला याद कर लिया। और आखिरी में कमेंट कर देना जेबी के दिमाग में समझ जाऊंगा कि सारी चीजें तुमने खून में बसा ली हैं और सारी चीजें खून में बसानी है, तुम्हें करियर की कसम है। Bye bye.